कि अस्मन जस्में होंगे ना कि मैं क्या कर रहा हूं क्या लिख रहा हूं देखना चाहेंगे अब आप सोच रहे होंगे कि मैं माटी पे माटी क्यों लिख रहा हूं इसके पीछे एक बड़ा कारण कि तो वो बताने से पूर तनिक मुझे पानी पे पानी तो लिखने दीजे क्या हुआ जो मैंने लिखा वो दिखाई क्यों नहीं दे रहा हूं तो ये रहा आपके पहले प्रश्न का उत्ता है माती पर माती लिखना कितना सरल है उतना ही कटिन है पानी पर पानी लिखने संबंद भी कुछ इसी प्रिकार होते हैं बनाते समय माती पर लिखने जितने सरल और निभाते समय पानी पर लिखने जितने कटे अब प्रश्णी ये उठता है कि पानी पे लिखा कैसे जाए इस प्रकार ये पाशान जल की सते से होते हुए जल में समाग है ठीक इसी प्रकार हमें सम्मंदों को भी निबाना है इस पाशान की भाती निष्ठा से गहराई में जा सम्मंद कभी नहीं विखरेंगे राधे राधे